हेलो गाइस, आज की वीडियो में हम बात करेंगे medical terminology के बारे में। जैसे कि दोस्तों, जैसे कि डॉक्टर का जो पर्चा होता है, जो डायग्नोस किए होते हैं डॉक्टर, उस पर्चे पे कुछ medical terminology लिखी होती है, टर्म लिखा होता है, जो कि हर कोई नहीं समझ पाता है। तो आप भी इस जैसे कि डॉक्टर के पर्चे को देखकर उसकी terminology को समझ सकते हैं। अगर ये वीडियो आप देखेंगे, कुछ टर्मिनो terminology के बारे में मैंने डिस्कस किया इसमें। चलिए दोस्तों बात करते हैं medical terminology के बारे में। दोस्तों जैसे कि आपके आपको प्रोटीन यूरिया हो रहा है, जैसे डॉक्टर ने बताया आपको प्रोटीन यूरिया हो, या आपके पर्चे में लिख के आया प्रोटीन यूरिया, या आपने ब्लड टेस्ट करवाया या यूरिन टेस्ट करवाया तो आपने देखा कि प्रोटीन यूरिया लिखा है, तो इसका मतलब ये होता है high level protein in urine, यानी कि आपके यूरिन से प्रोटीन की मात्रा ज़्यादा जा रही है, जिससे आपको कमजोरी हो सकती है, कमजोरी फील हो सकती है। तो प्रोटीन यूरिया का मतलब कि आपके यूरिन में प्रोटीन जा रही है। अब आर्थराइटिस का क्या मतलब होता है दोस्तों? आर्थराइटिस का मतलब होता है इन्फ्लामेशन ऑफ जॉइंट, यानी कि आपके जॉइंट में, यानी कि जो आपके जॉइंट हैं उनमें इन्फ्लामेशन हो जाता है, स्वेलिंग हो जाती है, तो उस कंडीशन को आर्थराइटिस बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, जैसे आपके हड्डियों के जॉइंट में इन्फ्लामेशन हो जाता है, दर्द होता है, तो उस कंडीशन में आर्थराइटिस उसको बोलते हैं। सो अब दोस्तों ब्रेडिकार्डिया क्या होता है? ब्रेडिकार्डिया का मतलब स्लो रेट ऑफ हार्ट, यानी कि आपका जो हार्ट का रेट होता है, रिदम होता है, वो स्लो चलता है, उस कंडीशन को ब्रेडिकार्डिया बोलते हैं। अब दोस्तों बात करें हम इसमें क्या होता है, हाइपरग्लाइसीमिया। हाइपरग्लाइसीमिया का मतलब क्या होता है दोस्तों? ये होता है दोस्तों, हाइपरग्लाइसीमिया का मतलब होता है इंक्रीज शुगर इन ब्लड, यानी कि हाइपरग्लाइसीमिया जब हो जाता है तो आपके ब्लड में जो होता है शुगर की मात्रा बढ़ जाती है, जिसको डायबिटीज़ भी बोल सकते हैं आप। उस कंडीशन में क्या होता है, आपके बॉडी में शुगर की मात्रा बढ़ जाती है। ठीक है, अब दोस्तों हिपैटोमेगाली क्या होता है? हिपैटोमेगाली का मतलब होता है दोस्तों, आपने देखा होगा आपके पर्चे पे जांच कराते हैं तो लिखा होता है हिपैटोमेगाली। इसका मतलब होता है इनलार्जमेंट, इनलार्जमेंट ऑफ लीवर, यानी कि आपका जो लीवर का साइज है, आपका जिगर का जो साइज है वो बढ़ जाता है, किसी कारणवश फैटी लीवर की वजह से बढ़ जाता है। ठीक है, अब दोस्तों कार्डियोमेगाली क्या होता है? कार्डियोमेगाली भी उसी तरह होता है, यानी कि आपका जो इनलार्ज ऑफ हार्ट, यानी कि आपकी जो हार्ट की साइज होती है, हृदय की जो साइज होती है वो बढ़ जाती है, उसको कार्डियोमेगाली बोलते हैं। हाइपर ओके दोस्तों, और हाइपरग्लाइसीमिया होता है वही सेम होता है, increase sugar level in blood. Okay दोस्तों, अब दोस्तों बात करते हैं हाइपर कोलेस्ट्रीमिया। हाइपर कोलेस्ट्रीमिया क्या होता है दोस्तों? आपके ब्लड में increase cholesterol level in blood, यानी कि आपका जो कोलेस्ट्रॉल होता है, कोलेस्ट्रॉल की मात्रा आपकी बॉडी में बढ़ जाती है, तो उस कंडीशन को हाइपर कोलेस्ट्रीमिया बोलते हैं। मिया का मतलब होता है दोस्तों ब्लड, और हाइपर का मतलब होता है ज़्यादा, कोलेस्ट्रॉलिया का मतलब होता है, कोलेस्ट्रॉल का मतलब होता है कोलेस्ट्रॉल। गोइटर का क्या मतलब होता है दोस्तों? गोइटर का मतलब होता है इनलार्जमेंट ऑफ थायराइड ग्लैंड, जो आपके गले के नीचे जो होता है थायराइड ग्लैंड होता है, तो उस समय किसी का बढ़ जाता है, उसी को हम गॉइटर बोलते हैं। गैस्ट्राइटिस क्या होता है दोस्तों? गैस्ट्राइटिस होता है स्टमक में इन्फ्लामेशन होना। आपके जो स्टमक होते हैं, आमाशय होते हैं, उसमें सूजन आ जाती है, स्वेलिंग आ जाती है किसी वजह से, तो उसी को गैस्ट्राइटिस बोलते हैं। ओके दोस्तों, ये रहे medical terminology. अब दोस्तों बात करें इसमें ऑटोटॉक्सिसिटी क्या होती है। ऑटोटॉक्सिसिटी का मतलब होता है toxic action of the ear, यानी कि आपके जो ईयर है उसमें टॉक्सिसिटी हो जाती है, हार्मफुल इफेक्ट होने लगते हैं, तो उसी को ऑटोटॉक्सिसिटी बोलते हैं आपके कान में। रिनाइटिस का मतलब क्या होता है दोस्तों? Inflammation of nasal mucus membrane, यानी कि आपके जो नेजल में मेम्ब्रेन होते हैं जहाँ से म्यूकस सिक्रीट होती है, उनमें क्या होता है, स्वेलिंग हो जाती है, तो उसको रिनाइटिस बोलते हैं। थ्रोम्बोसाइटोपेनिया क्या होता है दोस्तों? ये क्या होता है, आपका जो प्लेटलेट होता है उसकी जो मात्रा होती है ब्लड में वो कम हो जाती है प्लेटलेट की। जैसे कि आपको डेंगू में क्या होता है, थ्रोम्बोसाइटोपेनिया हो जाता है, उस कंडीशन को प्लेटलेट की कमी को थ्रोम्बोसाइटोपेनिया बोलते हैं। ओके दोस्तों, अब अब दोस्तों मीनोपाउज के बारे में हम बात करें तो दोस्तों मीनोपाउज जो होता है सेसेशन ऑफ मेंस्ट्रुएशन, यानी कि वो ऐसी कंडीशन होती है मीनोपाउज जो कि महिला का क्या होता है, मेंस्ट्रुएशन आना बंद हो जाता है। जैसे कि 40 से 45 की जब एज आती है तो महिला के अंदर मेंस्ट्रुएशन साइकिल आना बंद हो जाता है, जिसको मीनोपाउज बोलते हैं। मेनिंजाइटिस क्या होता है दोस्तों? मेनिंजाइटिस होता है inflammation of meninges in brain, यानी कि एक ब्रेन में एक मेनिंजियस लेयर होता है, मेम्ब्रेन होता है जो ब्रेन को कवर और स्पाइनल कॉर्ड को कवर करता है, उसको मेनिंजाइटिस बोलते हैं जब इन्फ्लामेशन हो जाता है मेनिंजिस लेयर में। ओके दोस्तों, मेम्ब्रेन में यानी झिल्ली में। नेफ्राइटिस क्या होता है दोस्तों? नेफ्राइटिस होता है आपकी किडनी में इन्फ्लामेशन हो जाता है, उस कंडीशन को नेफ्राइटिस बोलते हैं। ओके दोस्तों।